जिन्दगी कभी-कभी हमें ऐसे मोल पर लियाती हैं, जहांसे हर रास्ते में सिफ अंधेरा ही नदर आता है दोस्तो ये है मेरी जिन्दगी की पिछले 40 दिन की कहानी पहले सब कुछ ठीच चर रहा था, मैंने अपना स्टूडियो को लिया था नए प्लाइस बन रहे थे और मैंने एक नए एक्शन कैमरा लेने का प्लाइन भी किया था लेकिन कभी-कभी जिन्दगी के प्लाइस हमारे प्लाइस से अलग होते हैं एक दिन सब कुछ बदल गया, सारी सेविंग्स खतम हो गई, दुकान किसी रिजन की वेज़ास से बन करना पड़ी, और एक्शन कैमरा लेने का प्लाइन प्लाइन ही बन कर रहे गया मेरे पास और डिटी जो कैमरा है, उसका मेरे पास एक ही लेंज है, 30 mm, जिस पे व्लॉगिंग करना इंपॉसिवल है, मैंने अपने पहली वीडियो में बदा आ है, कि उस लेंज के साथ में व्लॉगिंग नहीं की जा सकती, इसलिए ये वीडियो में मैं अपने फोन से मना रहा हूँ, जिसका स्टेबिलाइजेशन बिल्कुल के अच्छा नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वीडियो नहीं आएंगी, बस ये वीडियो में इसलिए बनाया है, क्योंकि मैं बता सकू कि मुझे क्या प्रॉब्लम आई है, पिछले 40 दिन से नहीं, बहुत टाइम हो रहा है, जब से ये प्रॉब्लम है, खैर प्रॉब्लम्स हो बहुत सारी है, लेकिन ये वीडियो में हम प्रॉब्लम्स की बात नहीं करते हैं, ये वीडियो में बस बात ये करनी है, कि वीडियो आएंगी, और जैसे-जैसे मुझे टाइम मिलता है, मैं मैं से वीडियोस बनाऊंगा अभी फिलाल के लिए में भी आने वाली दो-तीन वीडियो में डिले होगा लेकिन जैसे ही मेरी सिचुएशन सौट आउट होती है तो वीडियोस रेगुलर आना चलो हो जाएंगे मैं अपने कॉंटेंट क्रियेशन के पैशन से पीछे नहीं याटने और मुझे ऐसा ही चाहिए तो मैं जो चीज़ पर आड़ जाओ मुझे वो करना पड़ता है मेरे उसके आगे मैं जाई नहीं पाता तो बस यही प्रॉब्लम है और यह प्रॉब्लम को सॉल्यूशन है मुझे मेरे गेर्स अपडेट करने है मुझे मेरे एडिटिंग स्किल अ अपने पैशन की वजय से हूँ मैंने मेरे इस यूट्यूब चैनल पर दो बार कमबैक किया है और तीसरी बार अभी बैक ही नहीं जाना है तो वीडियो आएगी जल्दी आएगी वीडियो आप लोग जिन्होंने सब्सक्राइब किया है वो थोड़ा सा बस थोड़ा सा मेरे इसी तरह नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर एंड बाबाए